Hello friends, welcome back on my YouTube channel. तो दोस्तों, ये इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन का पार्ट नंबर सेवन है। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक भी क्या कीजिए। तो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था सीजन हायरी से कहता है शायद लॉयर सीओ इनवो उसके नज़दीक किसी मकसद से आया है। तो अब हायरी भी सीजन की बात को सोचने लगती है कि वो इनवो के बारे में सच में कुछ नहीं जानती है। तो अब बस बंद करके जासूस इनवो के ऊपर नजर रखने लगती है। अब उसे जब कुछ गड़बड़ लगती है तब वो इनवो से सामने से जाकर के पूछने लगती है, मुझे तो तुम्हारे बारे में कुछ पता ही नहीं है। अब इनवो से उसे पता चलता है कि जब वो सिक्स्थ स्टैंडर्ड में था तभी यूएसए चला गया था और उस टाइम उसकी मॉम की भी डेथ हो गई थी। फिलहाल तो इनवो से कुछ ज़्यादा बताता नहीं है और हाइडी को लगता है कि इनवो गलत इंसान नहीं है। मगर अगले दिन इनवो के यहाँ से ही जब वो कोई फाइल लेने के लिए जाती है तब उसे वहाँ पे अपनी फोटो गिरी हुई मिलती है। वो उसे छुपाते हुए वहाँ से ले आती है और फिर सोच में पड़ जाती है कि ये फोटो मुझे बिन बताए कब ली गई और अब उसे इनवो सस्पिशियस लगने लगता है। इसलिए वो सीरियसली इनवो के पास जाती है और पूछती है, कौन हो तुम? इनवो कहता है, तुम क्या पूछ रही हो? हायरी कहती है, ये फोटो मुझे बिन बताए ली गई है, क्या तुम मेरा पीछा कर रहे हो? आखिर तुम जानबूझ के मेरे सामने आए हो, तुम्हारा यहाँ शिफ्ट होना ये सब कुछ तुम्हारी प्लानिंग थी, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? जवाब दो मुझे। तब इनवो कहता है, मुझे कुछ नहीं बताना। हायरी कहती है, भला क्यों कुछ एक्सप्लेन नहीं करना? इनवो कहता है, इस दुनिया में कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनका होना एक्चुअली इम्पॉसिबल होता है, तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि मैं यहाँ क्यों आया था। इनवो यहाँ से चला जाता है और खुद पे गुस्सा करने लगा था। तो वहीं हायरी उसे इतना गुस्सा आ रहा था इनवो के ऊपर कि वो इनवो का दिया हुआ सारा सामान अपने घर से निकाल करके उसे दे के आती है और उससे कहती है, नहीं बताना कुछ तो मत बताओ, भूल गए हो मैं Prosecutor हूँ, अपने आप सब पता लगा लूंगी। एक्चुअली हायरी को अब इनवो के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था। अगले दिन जब वो ये पूरा मैटर अपनी दोस्त से डिस्कस करती है तब यूना कहती है, शायद ये फोटो तो तेरे पिछले बर्थडे पे ली गई है, इसका मतलब वो तुझे दीवानों की तरह पिछले एक साल से लाइक करता है। हायरी कहती है, तेरा क्या मतलब है? तब यूनो उसे सब कुछ समझाती है, देख लॉयर सीओ इनवो ने हमेशा तेरी हेल्प की है, कभी तुझे नुकसान पहुंचाया है? हायरी कहती है, ऐसा तो कुछ नहीं किया है। तब यूना कहती है, सिंपली वो तेरे बराबर में भी इसलिए शिफ्ट हुआ क्योंकि वो तुझे पसंद करता है, वो तुझसे एक तरफा प्यार करता है, मैं तो बहुत जेलस हो रही हूँ तुझसे। अब हायरी को भी यूना की बात ही ठीक लगती है, इसीलिए आगे वो इनवो से बात करती है। वो उससे कहती है, मुझे पता चल गया है कि तुम यहाँ पे क्यों आए थे और मुझ पे नजर रख रहे थे, पहले बताना चाहिए था ना कि तुम मुझसे एक तरफा प्यार करते हो। इनवो सोचता है क्या? खैर हायरी उसे एक्सप्लेन करती है, मुझे पता है एक तरफा प्यार में कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इनवो कहता है, तुमने मुझसे पहले कहा है कि मैं तुमसे प्यार नहीं कर सकता हूँ और मैंने कहा था कि मेरी फीलिंग्स को लेकर के चिंता मत करना, मैं तुम्हें और युन सीजन को एक करने में तुम्हारी मदद भी कर रहा हूँ, तो तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। तब हायरी कहती है, वो बात अलग थी, तब मुझे तुम्हारी फीलिंग्स के बारे में नहीं पता था, अब मैं तुमसे कुछ चीजें क्लियर करना चाहती हूँ, तुम यहाँ से शिफ्ट हो जाओ। इनवो कहता है, मैं जितनी जल्दी हो सके यहाँ से ही चला जाऊंगा, मगर वो फोटो मैंने खींची है, वो मेरी है तो मुझे वापस करो। हायरी कहती है, वो मेरी है, तुम्हारी कैसे हुई? इनवो कहता है, तुम्हें पता भी नहीं था उस फोटो के बारे में। खैर आगे हायरी घर आके सोचती है मुझे इसके लिए बुरा लग रहा है। बिना एक भी बार मना किए चुपचाप यहाँ से जा रहा है। खैर हायरी नेक्स्ट डे सीजन से अपना सुपरमैन कूपन यूज करके लंच पे चलने के लिए पूछती है। सीजन मान जाता है। अब परमिशन मिलने के बाद ये खुशी खुशी जुनसू के पास जाकर के पूछती है, प्रोसिक्यूटर सीजन को खाने में क्या पसंद है। उसके बाद जुनसू को सीजन का भी मैसेज आता है और अब जुनसू को जेलिसी हो रही थी। तो अब आगे हायरी वो सीजन के साथ खाने पे जाती है। वो सीजन की पसंद के अकॉर्डिंग एक सी रेस्टोरेंट में उसे ले जाती है, मगर उसे सी सिकनेस हो जाती है और फिर उसकी तबीयत खराब हो जाती है। सीजन भी हायरी की इस हरकतों पे हंस देता है और अब वो हायरी से पहले से नॉर्मल बात करने लगा है। अब हायरी घर के पास पहुंचने पे सीजन से कहती है, मैंने इन्वो के बारे में मालूम किया, वो बुरा इंसान नहीं है, उसका तो बस मेरे ऊपर क्रश है। सीजन कहता है अच्छी बात है। तो वहीं इन्वो ऊपर से जब इन दोनों को गाड़ी में देखता है तो वो कितना भी मना कर ले मगर उसे जेलिसी होती है। तो वहीं दूसरी तरफ जुनसू को भी इनसिक्योर फील होने लगता है और तब फिर वो अचानक से अपना मेकओवर करती है और खुद के साथ ही डेट पे निकल गई थी। वो इस सबको एंजॉय कर रही थी। खैर वहीं दूसरी तरफ हायरी कुछ दिन से उसे लग रहा था कि उसके घर में कुछ चीजें इधर उधर हो रही हैं। अब आज भी वो नोटिस करती है कि उसका टॉवल उसकी जगह पे नहीं है और बाकी चीजें भी इधर उधर हैं। शायद उसके घर में कोई तो है और हकीकत में कोई तो उसके घर में ही छुपा हुआ था। अब हायरी घबराहट में इन्वो को कॉल करती है, प्लीज जल्दी आ जाओ, मेरे घर में कोई गड़बड़ है। इन्वो को पहले मजाक लगता है मगर हायरी कहती है मैं सच में बहुत डरी हुई हूँ। तब तो इन्वो दौड़ा भागा हायरी के पास पहुंचता है और हायरी उसके पीछे दबक जाती है। अब पूरे घर में जब इन्वो ढूंढता है तो उसे ये छुपा हुआ बदमाश मिल ही जाता है। दोनों इसे पकड़ के पुलिस स्टेशन ले गए थे। तब पता चलता है कि ये आदमी कई सालों से ऐसे ही लोगों के घरों में छुप के रहता है। ये एक्सप्लेनेशन देता है कि मैं तो तुम्हारा रेंट ही बचा रहा था, तुम्हारे घर की सफाई भी कर देता था, बिना नुकसान के रह रहा था, बल्कि मेरा ही तीन किलो वजन कम हो गया। तुम्हारे घर में खाने को कुछ ढंग का था ही नहीं। हायरी इसे खींच के लगाती है। खैर यहाँ से वापस लौटते वक्त हायरी इन्वो को thank you कहती है और उससे पूछती है क्या तुम वाकई यहाँ से जा रहे हो? इन्वो कहता है हाँ, जल्द ही चला जाऊंगा। मगर अब हायरी आगे सोचने लगी थी कि जब भी वो मुसीबत में होती है इन्वो कैसे भागा हुआ आ जाता है उसे बचाने के लिए। तो अगली सुबह वो इन्वो से पूछती है क्या तुमने नया घर ढूंढ लिया? इन्वो कहता है तुम कहो तो अभी चला जाऊं। हायरी कहती है नहीं, अगर नहीं ढूंढा है तो मत जाओ। इन्वो कहता है क्या सच में? हायरी कहती है हाँ, तुम्हें कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, मगर ये मत समझना कि तुम मुझे पसंद कर सकते हो। इन्वो पूछता है डिसीजन चेंज क्यों किया? हायरी कहती है मुझे माफ करना, तुम्हारे साथ कुछ ज्यादा ही बदतमीजी से बात की, जबकि तुम तो मुझसे सिर्फ प्यार करते हो। वो वहां से चली जाती है और अब इन्वो को तकलीफ होती है ये जान करके कि हायरी उसे कितना अच्छा इंसान समझ रही है। आगे जैनी इन्वो से कह रही थी माँ हायरी सच में बहुत ज्यादा ना समझ है, वो उसके उस डैड माँ सांगते की तरह बिल्कुल नहीं है। तब इन्वो कहता है कुछ भी हो मगर वो है तो माँ सांगते की ही बेटी। तो वहीं दूसरी तरफ हायरी के डैड उसकी मॉम से कह रहे थे उनके ऊपर एक बहुत बड़ी मुसीबत जल्द ही आने वाली है, इसीलिए उससे बचने के लिए वो जल्द ही हायरी की शादी कराना चाहते हैं। तो वहीं हायरी वो एक केस को सॉल्व करने में इतनी ज्यादा बिजी हो गई थी कि वो पूरी रात बिना सोए काम ही करती रहती है और अगली सुबह जब वो घर वापस लौटती है तो उसकी हालत ठीक नहीं थी और ये चीज़ इन्वो देख लेता है। वो हायरी के पास जाकर के कहता है क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? हायरी उसे दूर जाने के लिए कहती है मगर इन्वो उसे उसके घर तक लेकर के आता है जहाँ पहले से ही उसकी मॉम मौजूद थी।
और जब वो इन दोनों को साथ में आता देखती हैं तो वो हैरानी से पूछती हैं, ये क्या चल रहा है? वो बैठी तो गुस्से में थी इनवो और हाइरी के बारे में मालूम करने के लिए, मगर जैसे जैसे इनवो उन्हें अपने बारे में बताता है वो बहुत इमोशनल होती जाती हैं कि ये कितना अच्छा है। आगे वो हायरी से भी पूछती हैं कि तुम्हें इनवो में क्या पसंद है। तब हायरी पहली बार इनवो की बहुत तारीफ करने लगती है कि वो मेरा सुपर हीरो है, जब भी मैं मुसीबत में होती हूँ वो बचाने के लिए आ जाता है। अब जा कर के इनवो को रियलाइज़ होता है कि हायरी के लिए वो कितना अच्छा इंसान बन चुका है, जबकि हकीकत में वो उसके करीब उसके डैड तक पहुंचने के लिए गया था। अब इस सबसे इनवो को इतना गिल्टी महसूस हो रहा था कि वो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने लगता है। जेनी उससे पूछती है, तुम्हें क्या हुआ है, इतनी ड्रिंक क्यों कर रहे हो? इनवो कहता है, मैं और ये सब कुछ नहीं करना चाहता। जेनी कहती है, ये उस माँ हाइरी की वजह से है। इनवो कहता है, वो इतनी ना समझ है कि मेरे हर झूठ पे आसानी से विश्वास कर लेती है। जेनी कहती है, मुझे कंफ्यूज करना बंद करो और बताओ कि तुम उसके साथ क्या करना चाहते हो। इनवो कहता है, कुछ भी नहीं, मैं उसके साथ कुछ नहीं करना चाहता, ना उसे अब हर्ट करना चाहता हूँ और ना ही उसे प्यार करना चाहता हूँ, बस उसकी ज़िंदगी से गायब हो जाना चाहता हूँ। जेनी कहती है, अब तुम मुझे पागल कर रहे हो, जागो इनवो, तुमने माँ हायरी को इसलिए चूज़ किया था क्योंकि वो माँ सांगते की बेटी है और वो बहुत ही नासमझ है। इनवो बस कहे जा रहा था कि नहीं, वो माँ सांगते की बेटी नहीं हो सकती, काश वो उसकी बेटी ना होती। तब जेनी कहती है, तो तुम ही बताओ क्या करना चाहते हो, क्या वापस लौटना चाहते हो यहीं से? ये भूलो मत कि माँ सांगते की वजह से ही तुम उसके नज़दीक गए थे। तो वहीं दूसरी तरफ हायरी, उसे चिंता होती है कि इनवो इतनी देर हो गई मगर फिर भी नहीं वापस लौटा है। वो उसे कॉल करती है मगर तब तक इनवो होश में नहीं था। आगे होश आने पे जब वो घर लौटने लगता है तब जैनी कहती है, इस हालत में घर कहाँ जाओगे, यहीं रुक जाओ। तब इनवो कहता है, घर लौटना पड़ेगा, हायरी को रात को डर लगता है। अब आगे इनवो जब नशे की हालत में घर लौटता है तब हायरी उसे देख करके उसके पास जाती है। तब इनवो उसका हाथ झटक देता है। हायरी पूछती है, तुम्हें क्या हुआ? तब इनवो उसका हाथ पकड़ के ऐसे देखता है जैसे बहुत कुछ कहना चाहता है, मगर फिर वहां से बिन कुछ कहे चला जाता है। हायरी भी सोचती है आखिर इसे क्या हुआ है। अब अगले दिन भी इनवो को वो कुछ बताने के लिए कॉल कर रही थी मगर इनवो उसका फोन उठाता ही नहीं है। हायरी को चिंता हो जाती है कि कहीं उसकी तबीयत तो नहीं बिगड़ गई, तो वो उसके घर पहुंच जाती है। इनवो ना चाहते हुए गेट खोलता है। हायरी कहती है, शुक्र है तुम जिंदा तो हो, चलो आज ब्रेकफास्ट पे ही मैं तुम्हें ले जाती हूँ। मगर इनवो उससे ढंग से बात कर नहीं रहा था। हायरी भी सोच में थी कि इसे क्या हुआ। खैर आगे इनवो हायरी के साथ ब्रेकफास्ट करने के लिए चला जाता है। हायरी उससे कहती है, अब ये काला चश्मा क्यों पहना हुआ है, कल रात बहुत रोए हो क्या? इनवो उससे कहता है, कुछ ज्यादा ही सोच रही हो। खैर अब आगे दिखाया जाता है हायरी ने एक केस जो कि बहुत ही ज्यादा टफ था उसे अच्छे से सॉल्व किया था, इसीलिए चीफ और बाकी पूरा स्टाफ उसकी तारीफें करता है और फिर सब उससे हाउस वार्मिंग पार्टी मांगते हैं। तो बस फिर हायरी सबको अपने घर पे इनवाइट कर लेती है। खैर उसका घर देख करके तो सभी लोग हैरान रह गए थे। खैर हायरी ने जो खाना मंगाया था वो चीफ को पसंद नहीं आता, इसीलिए वो उससे थोड़ी किमची मांगते हैं। अब हायरी के घर में तो थी नहीं, इसीलिए वो अपने पड़ोसी इनवो के यहाँ मांगने के लिए जाती है। तो वहाँ पे जैनी थी।
वो कहती है, इनवो तो अभी शावर ले रहा है, तुम्हें क्या काम है? हायरी कहती है, कुछ नहीं। वो वापस चली जाती है और जैनी ने ये झूठ बोला था। तो वही ये सब कुछ सुन करके हायरी को भी जेलिसी हुई थी। वो कहती है, ये तो सिर्फ इसकी दोस्त थी, तो फिर शावर लेने क्यों गया है? तो अब इनवो वापस लौटता है, तब जैनी सिर्फ उसे इतना बताती है कि बराबर वाले घर में हाउस वार्मिंग पार्टी चल रही है और ये छुपा लेती है कि उसने हायरी से क्या कहा है। अब आगे इनवो को बालकनी में सीजुन देख लेता है और सीजुन को ऐसे जुनसू देख लेती है। अब उसे गलतफहमी होती है कि शायद सीजुन हायरी के लिए इनसिक्योर हो रहा है। तो वहीं सीजुन जब इनवो के बारे में हायरी से मालूम कर रहा था तो दूर से इन्हें आपस में बात करता देख इनवो को भी अच्छा नहीं लगता है। तो वहीं आगे जुनसू ये सब कुछ देखने के बाद सीजुन को वहीं हायरी की मदद करने के लिए छोड़ के जाने लगती है, मगर हायरी मना करती है और सीजुन भी जुनसू के पीछे जाने लगता है। खैर इधर जुनसू को गलतफहमी हुई थी तो वहीं दूसरी तरफ जैनी की वजह से हायरी को गलतफहमी हो जाती है। जैनी वहीं इनवो के यहाँ पे रुक गई थी और जानबूझ के उसकी शर्ट पहन के बालकनी में आती है ताकि हायरी देख ले। और बस फिर अगले दिन हायरी और इनवो दोनों एक दूसरे को ताने कसने लगते हैं। कल तुम्हें तो बहुत मजा आया होगा। हायरी कहती है, मुझसे ज्यादा मजा तो तुम्हें आया होगा। और बाद में खुद से कहती है, आखिर मैं ऐसे क्यों बोल रही थी। तो अब आगे हमें दिखाया जाता है हायरी के डैड किसी गोंग नाम के बंदे से कंट्री छोड़ के जाने के लिए कह रहे थे। अब जब वो कंट्री छोड़ के जाने के लिए निकलता है तभी जैनी रास्ते में पुलिस के हाथों उसे पकड़वा देती है और फिर इस गोंग का केस हायरी के पास ही आता है। एक्चुअली इस बंदे की कुछ साल पहले कंस्ट्रक्शन कंपनी हुआ करती थी और इसके ऊपर डिफेक्टेड कंस्ट्रक्शन का केस लगाया है। हायरी कहती है, ये बंदा तो एक गैम्बलर है, तो क्या इसकी कंस्ट्रक्शन कंपनी सिर्फ एक पेपर कंपनी थी? खैर मैं अपने डैड से मालूम करूंगी क्योंकि उनकी एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है। उधर हायरी के डैड बहुत परेशान होते हैं कि ये केस उन्हीं की बेटी के पास गया है। तो वहीं इनवो के चेहरे पे सुकून दिख रहा था, जैसे वो अपने मकसद के बहुत नजदीक पहुंच चुका है। खैर आगे हायरी अब उसी गोंग से पूछताछ करती है, मगर इस गोंग को पहले ही लॉयर ने समझा दिया था, इसीलिए हायरी के सामने ये मुंह तक नहीं खोलता है। अब हायरी परेशान होकर घर लौटती है और ऑब्वियसली अब इनवो उसकी मदद करने वाला है। अब हायरी उससे कहती है, क्या तुम्हें वाकई पता है कि वो बंदा बोलेगा कैसे? तब इनवो उसकी मदद करता है और अगले दिन हायरी उससे कुछ ऐसे सवाल पूछती है जिससे वो गोंग घबरा जाता है और खुद वापस लौट करके कहता है, हाँ ये सच है, मेरी कंपनी सिर्फ एक पेपर कंपनी है, मेरा सिर्फ नाम यूज किया था, जबकि असलियत में कोई और है जिसने कंस्ट्रक्शन कराया था। हायरी कहती है, तो नाम बताओ उसका, कौन है वो जिसने ये डिफेक्टेड कंस्ट्रक्शन कराया था? तब गोंग बोलता है, माँ सांगते। हायरी कहती है, क्या कहा? हायरी उसके डैड का नाम सुन करके बिल्कुल सुन्न हो जाती है, उसे कुछ समझ नहीं आता। वो वहां से उठ करके वॉशरूम चली जाती है और वापस लौट करके गोंग से कहती है कि आगे के सवाल मैं तुमसे बाद में पूछूंगी। आगे गोंग को भी रियलाइज होता है कि हायरी माँ सांगते की बेटी थी। तो वहीं दूसरी तरफ जैनी इनवो को इन्फॉर्मेशन देती है। प्लान के अकॉर्डिंग हायरी को सच पता चल चुका है, मगर उसे बहुत बड़ा झटका लगा है। अब हायरी तो सीधे उसके डैड के पास जाकर के सवाल करने लगती है, डैड बताइए मुझे ये सब कुछ क्या है? उसके डैड कहते हैं शांत हो जाओ। खैर उसके डैड ने तो मस्त झूठ बोल करके उसे अपनी बातों में ही फंसा लिया था। हायरी कहती है, डैड उसने आपका नाम लिया है तो आपको भी Prosecutor ऑफिस आना होगा, मगर अब लॉ के अकॉर्डिंग ये केस मैं हैंडल नहीं करूंगी। तो अब आगे हायरी बेफिक्र होकर के घर वापस लौटती है। जब वो इनवो को बाहर देखती है तो वो उसके पास जाने लगती है। इनवो उसे इग्नोर कर रहा था, मगर जब वो गिरने वाली थी तब इनवो उसे संभाल लेता है और हायरी कहती है, हेलो हेलो, ये हमारा फर्स्ट हैंडशेक है। खैर आगे हायरी ने इन्वो को सब कुछ बता दिया था कि गोंग वाले केस में उसने मेरे डैड का नाम लिया और इन्वो हैरान होने की एक्टिंग करते हुए कहता है, क्या सच में? तो वहीं दूसरी तरफ माँ सांगते वो अलग ही प्लान बना रहा था इस सब से निकलने का। वो कहता है, ये भला कैसा कोइंसिडेंस है कि मेरी ही बेटी इस केस की Prosecutor है। तो वहीं दूसरी तरफ इन्वो हायरी से पूछता है, तो क्या तुम्हारे डैड ने तुम्हें बताया नहीं कि वो बेगुनाह है? हायरी कहती है, ऑफ कोर्स मेरे डैड ने कुछ नहीं किया है। तब इन्वो उससे पूछता है, तुमने तो कहा था कि तुम्हें तुम्हारे डैड पसंद नहीं है। हायरी कहती है, हाँ वो थोड़े स्ट्रिक्ट हैं, मगर मैं उनसे नफरत नहीं करती क्योंकि मेरे डैड मुझसे बहुत प्यार करते हैं। अब हायरी इन्वो के डैड के बारे में पूछती है। इन्वो कहता है, मेरे डैड भी अपना हर प्रॉमिस पूरा किया करते थे। हायरी कहती है, तुम पूरा किया करते थे क्यों बोल रहे हो, क्या अब वो प्रॉमिस पूरा नहीं करते? इन्वो इमोशनल होते हुए कहता है, क्योंकि फिलहाल मैंने उनसे किया हुआ प्रॉमिस पूरा नहीं किया है। खैर इन्वो यहाँ पे काफी उदास नजर आ रहा था और हायरी उसकी बात समझ नहीं पाती। अब हायरी चीफ Prosecutor को बता देती है कि वो इस केस को हैंडल नहीं कर पाएगी क्योंकि उस सस्पेक्ट ने उसके डैड का नाम लिया है। तो अब ये केस सीजन को मिल जाता है और वो हायरी से कहता है, मुझे गलत मत समझना, मगर मैं इस केस को वैसे ही सॉल्व करूंगा जैसे मैं बाकी केस सॉल्व करता हूँ। खैर इसी के साथ ये वाले पार्ट की एक्सप्लेनेशन यहीं पे कंप्लीट होती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching, मिलते हैं बहुत जल्द।